नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, पड़ोसी देश पाकिस्तान से एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है। दरअसल पाकिस्तान की सीमा में घुस करके ईरान ने एक उसके ऊपर स्ट्राइक कर दी है, जिसको सर्जिकल स्ट्राइक कहते हैं। जैसे कि भारत ने एक बार पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक करी थी। दोस्तों, मामला क्या है ये पूरा विस्तार से समझाता हूँ। दरअसल दोस्तों, बात यह है कि ईरान का कुछ हिस्सा, दक्षिणी पूर्वी हिस्सा, उसका एक प्रांत है सिस्तान बलोचिस्तान के नाम से, उस वहाँ वहाँ पे कुछ बलोच लोग रहते हैं और ऐसे ही एक बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान में भी है जिसमें बलोच लोग रहते हैं। तो कहीं ना कहीं उन दोनों की आइडियोलॉजी लगभग सिमिलर थी है। तो दोनों लोग चाहते हैं कि एक उनको फ्री, मतलब ज़्यादा राइट्स मिले बलूचिस्तान में, चाहे वो पाकिस्तान के रहने वाले हों या ईरान के रहने वाले हों। तो दोस्तों, दरअसल आप ऐसा समझिए कि बलूचिस्तान में जो ईरान के वाले बलूचिस्तान प्रांत में हैं वो लोग सुन्नी हैं। सुन्नी जैसे शिया एक होते हैं एक सुन्नी, तो वो लोग सुन्नी हैं और ईरान जो देश है वो शिया बाहुल्य देश है, मतलब वहाँ पे शिया लोगों की डोमिनेंस होती है। तो वहाँ पर सुन्नी जो मुस्लिम्स हैं इन ये माइनॉरिटी में है, उनकी तादाद बहुत कम है। तो इनका ये कहना है कि ईरान हमारे साथ बिल्कुल वैसा ही व्यवहार करे जैसा शिया मुसलमानों के साथ करता है, हमें भी वैसे ही राइट्स दे। ये उनकी मांग है, बलोचिस जो सिस्तान बलोचिस्तान प्रांत में लोग रहते हैं। ऐसे ही पाकिस्तान में जो भी बलूचिस्तान के लोग रहते हैं उनकी भी अपनी एक डिमांड है कि आप सारे रिसोर्सेज हमारी धरती से निकालते हो, जगह से निकालते हो, बलूचिस्तान से निकालते हो और उसको निकालने के बाद आप बेचते हो, जो पैसे मिलते हैं उसको आप दूसरे स्टेट में खर्च करते हो। ऐसा पाकिस्तान वाले बलूचिस्तान के लोग कहते हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट से। तो मसला तो ये है, तो दोनों ही आज़ाद होना चाहते हैं, दोनों ही फ्री होना चाहते हैं, दोनों ही अपने अलग ज़्यादा राइट्स मांगते हैं। तो होता क्या है कि जो पाकिस्तान वाले बलूचिस्तान के लोग हैं ये दरअसल हमला कर देते हैं ईरान के ऊपर, ये लोग। और ऐसे ही सिस्तान बलोचिस्तान वाले लोग हैं जो ईरान में रहते हैं, ये बलूचिस्तान के साइड वाली जगह पे आके हमला कर देते हैं और जब हमला करते हैं दूसरे साइड अपना सेफ रहते हैं। तो इन्हीं से बचने के लिए, इनको सबक सिखाने के लिए ईरान ने इस बार जाके वहाँ पर सीमा को क्रॉस किया और पाकिस्तान में हमला कर दिया, सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। और जिस जहाँ स्ट्राइक करी है, जिस ग्रुप के ऊपर, उसका नाम है जैश अल अदल। दरअसल ये एक आतंकी संगठन है, इसको ईरान की सरकार ने आतंकी संगठन मान रखा है। ईरान में बहुत से जो घटनाएँ हुई हैं उसके पीछे इस ग्रुप का हाथ बताया जाता है कि इसने वहाँ पर कई बार हमले करे हैं। अभी एक रिसेंटली इन्होंने हमला करा था सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत के एक पुलिस स्टेशन में, जिसमें 11 पुलिस वाले की हत्या हो गई थी, मार दिए गए थे।
मृत्यु हो गई थी और उसमें इसी ग्रुप का हाथ बताया जाता है। तो ईरान ने अभी जो अटैक किया है उसमें ये बताया जा रहा है कि जो जो जैश अल अदल का टॉप कमांडर था वो इसमें मार दिया गया है। और इसी के साथ ईरान और पाकिस्तान के बीच फिर से टेंशन बढ़ गई है। आपको बता दें कि ये जैसे अभी फरवरी में ये हमला हुआ है, इससे पहले अभी पिछले महीने की बात है, जनवरी के, ईरान और पाकिस्तान दोनों ने एक दूसरे पे हमले किए थे। पहले ईरान ने जाके एयर स्ट्राइक करी थी, उसमें हवाई हमले करे थे। फिर उसके अगले ही दिन पाकिस्तान ने ईरान को जवाब दिया था। तो दोनों के बीच फिर एक समझौते पे हस्ताक्षर हुए, एक एग्रीमेंट हुआ कि भाई एक दूसरे पे हमला नहीं करेंगे। उसके बीच, उसके बाद से वहाँ पे शांति बनी हुई थी। लेकिन अभी ये कल फिर से ये हो गया सर्जिकल स्ट्राइक। अब इसके बीच देखना है कि पाकिस्तान अब इसका जवाब क्या देता है ईरान को। खैर, लड़ाई अगर किसी के बीच भी होती है तो वो कहीं से भी अच्छी नहीं होती है, चाहे वो कोई भी हो, भले हम हो या कोई दूसरा हो। अगर हमारे पड़ोस में आपस में लड़ाई हो रही होगी तो कहीं ना कहीं हमारे पास भी उसका असर पड़ेगा। तो इससे भारत पे भी कुछ असर पड़ सकता है अगर इससे कोई ज़्यादा टेंशन बढ़ती है तो। तो अब देखना है दोस्तों क्या होता है भविष्य में। इससे कोई और अपडेटेड न्यूज़ आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।